कब आएगा इलाज? ये कहना मुश्किल है कि स्पाइनल कॉर्ड की चोटों के लिए एक पूर्ण इलाज कब उपलब्ध होगा। शोध में लगातार प्रगति हो रही है, लेकिन अभी तक कोई ऐसा इलाज नहीं है जो हर व्यक्ति के लिए काम करे। स्पाइनल कॉर्ड की चोटों के लिए वैक्सीन, एक जटिल सवाल। अभी तक स्पाइनल कॉर्ड की चोटों के लिए कोई ऐसी वैक्सीन नहीं है जो हर व्यक्ति को पूरी तरह ठीक कर दे। यह एक जटिल चिकित्सा स्थिति है और इसका इलाज कई कारकों पर निर्भर करता है, जैसे कि चोट की गंभीरता, स्थान और व्यक्ति का समग्र स्वास्थ्य। क्यों है यह इतना मुश्किल? स्पाइनल कॉर्ड की जटिलता। स्पाइनल कॉर्ड शरीर का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो मस्तिष्क से शरीर के बाकी हिस्सों तक संदेशों को ले जाता है। इसमें हजारों तंत्रिकाएं होती हैं और एक बार क्षतिग्रस्त होने पर इन तंत्रिकाओं को फिर से जोड़ना बहुत मुश्किल होता है। चोटों की विविधता। स्पाइनल कॉर्ड की चोटें अलग अलग तरह की होती हैं और प्रत्येक व्यक्ति में अलग अलग प्रभाव डालती हैं। शरीर की मरम्मत प्रक्रिया। शरीर की अपनी मरम्मत करने की क्षमता सीमित होती है, खासकर तंत्रिका ऊतकों के मामले में। क्या है वर्तमान स्थिति? वैज्ञानिक लगातार स्पाइनल कॉर्ड की चोटों के इलाज के लिए नए तरीकों पर काम कर रहे हैं। इनमें शामिल हैं stem cell therapy. Stem cells को क्षतिग्रस्त तंत्रिका ऊतकों की मरम्मत में मदद करने के लिए प्रयोग किया जा रहा है। जीन थेरेपी। जीन थेरेपी का उपयोग करके क्षतिग्रस्त जीनों को ठीक करने की कोशिश की जा रही है। दवाएं। सूजन और दर्द को कम करने वाली दवाओं के साथ साथ तंत्रिका पुनर्जनन को बढ़ावा देने वाली दवाओं पर भी शोध किया जा रहा है। सर्जरी। कुछ मामलों में सर्जरी का उपयोग करके क्षतिग्रस्त स्पाइनल कॉर्ड को स्थिर किया जा सकता है। कब आएगा इलाज? ये कहना मुश्किल है कि स्पाइनल कॉर्ड की चोटों के लिए एक पूर्ण इलाज कब उपलब्ध होगा। शोध में लगातार प्रगति हो रही है, लेकिन अभी तक कोई ऐसा इलाज नहीं है जो हर व्यक्ति के लिए काम करे। क्या करना चाहिए? डॉक्टर से संपर्क करें। यदि आपको स्पाइनल कॉर्ड की चोट लगती है तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। शोध के बारे में अपडेट रहें। स्पाइनल कॉर्ड की चोटों के इलाज के क्षेत्र में होने वाले नए शोध के बारे में जानकारी प्राप्त करें। सकारात्मक रहें। हालांकि इलाज में समय लग सकता है, लेकिन सकारात्मक रहना और पुनर्वास पर ध्यान केंद्रित करना बहुत महत्वपूर्ण है। अधिक जानकारी के लिए न्यूरोलॉजिस्ट से परामर्श लें। अधिक जानकारी के लिए एक न्यूरोलॉजिस्ट से परामर्श लें। ऑनलाइन संसाधन। विश्वसनीय ऑनलाइन संसाधनों से जानकारी प्राप्त करें। मुझे उम्मीद है कि यह जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। डिस्क्लेमर: ये जानकारी केवल सूचना के उद्देश्य से है और इसे किसी चिकित्सा सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। किसी भी चिकित्सा स्थिति के लिए हमेशा किसी योग्य चिकित्सक से परामर्श लें।